जिहार जेल में एक दूसरे को अगर बढ़ाई भी देदोंगे हैपी न्यू यर वोट डिमिन में हैपी न्यू यर जब स्कूल के बच्छों को ड्रग सब्लाई किया आपका तो बड़े खुश होते हैं आप कोई तो सच बोले हम समझोता ही करते रहेंगे हमेशा कोई प्रेस्टिक्षन नहीं है पिल्कुल जानवर टोटली है जो है 100% पशू बनाने की तैयारी की जारी है क्या नया साल बनाओ गया अधी रात को बूद बिशॉश की तरह नाचना श्रापी के किसी नाइट्क्लम में इस इस हैपि न्यू यर बताईए Happy New Year तो भो होता है प्राता काल गौर्पुनिमा के दिन गौराब इस कलेंडर के अनुसार नव वर्ष हमारा गौर्पुनिमा का दिन है प्राता काल उठे भाम मुरत के समय मंगल आर्ती में जाएं रादा पार सार्दिका दर्शन करें लेकि समझते आई है कि हम लोग वेस्टन वर्ल्ड और किस्टन वर्ल्ड से इतने प्रभावित हैं उनके कलेंडर को फॉलो कर रहे हैं आज भी हम और अपने जो वेदिक संस्कृतियों को भूली गए हम लोग बड़े आश्यर की बाई इतना प्रभाव है इतना प्रभाव है बाप रे बाप कि हमारे भग तो जो हरे किष्णा हरे किष्णा कर रहे है वो भी एक दूसरे को हैपी नुएर बोल रहे हैं भी लेकि जब भागवत के अबर प्रवचन होगा एक मदो भागवा कावा रहे हैं यहां पे किसी को खुछ करने के लिए नहीं बूलने वाले है यहां तो शास्त्रम अबने लिखा वो ही बोले है तो गोरपोणिमा गोरावद का कलेंडर जो है वो दिन है हमारा वर्षिल उस दिन क्यों नहीं बोलते हैं हम लोग happy new year बताइए क्यों नहीं बोल पाते हैं क्योंकि हमारे दे मिमाग को धो दिया गया, धोया नहीं गया है contaminate कर दिया गया है और वास्तविक जो धर्म है यह जो शास्त्र हैं, वेरिक शास्त्र हैं उनको कभी पढ़ाय नहीं गया बच्पन से, मूर्ख बनाया गया हमें बिल्कूल बच्पन से आज तक हम मूर्ख बनते रहे हैं अगर हम श्रवन नहीं करेंगे इन शास्त्रों को नहीं पढ़ेंगे तो वित्रण भी हमने कर दिया तो लाब नहीं मिलेगा कि ग्रखों का वित्र्न का लाव तभी मिलता है जब स्वाइम उसकाम अध्यन कर रहे हों यह कटू सत्य जो को ऑध्यन किये बिगार गणत बात रहे हैं उनको उतना समान थोगने हैं, कोई computer थोगना हैं हम लोग नहीं, लोग बोलते हैं, जी है, छड़क पर आप गीता बेच रहे हो जोर से थपड मारा हो उनको खिचा के जो भी लोग बोलते हैं ऐसा गीता बेच रहे हो, मुंध ली बेच हैं हम क्या बेच हैं आपके लिए बेफूफ लोगों को जो है बिल्बूली बिल्कुल अकल नहीं है एक कल्यूग है बताईए आप भगवत गीता बाट रहे हो बाट रहे हो इसके लिए प्रसंशा करनी चे लो सरहाना करनी ची कि इतना अच्छा कारें करें आज की वापेडी जो है धर्मेकारियों में लगी है एक अच्छा जीवन बिता रही है सब बन रहे है लोगव सब बहसुशील बन रहे है आदर्श जीवन बिता रहे है डेखके खुशीन होनीचे उल्टा इंक्यों रहे हैं लोगग इस शराब क्यूंनि बेच रहा है एक किश्च्राए जब श्कूल के बच्चों को ड्रॉग स supply किया जाता है तो बड़े खुश होते हैं आप जब आपके बच्चे ड्रक्स पी रहे होते हैं जो अध्यात्मी जीवन में नहीं बहुत ही जीवन में भी बर्बाद हो गए वो कहीं के नहीं क्या फादा मतायासी एजुकेशन का इसलिए भी रहे हैं स्कूल में बर्बाद करने के लिए उनको ट्रक्स दिलाने के लिए लशा करवाने के लिए प्रोनोग्राफिस साइट में जाने के लिए ये है मनुष्य जीवन हमारा और ये है है एपी न्यू यर आज के युवापड़ी जो है उनको मार दर्शन देने वाला कोई है नहीं केवल और केवल इस कौन के माध्यम से ही ये हो रहा है और कोई नहीं कर रहा है और कोई नहीं कर रहा है इन विश्कूलों में विश्व द्यालों में जाकर कोई कर भी रहा है तो वो बहुत सारा समझोता करते है किसमें हिम्मत है बोलने की नो मीटिटिंग, नो इलिसिट सेक्स, नो गैंबलिंग, नो इंटॉक्सिकेशन इसको स्थापित करने के लिए आपके पाद स्वयम अध्यात्मिक शक्ति होने चीए धर्म की सापना करनी बढ़ती है प्रचार करने के लिए और जब तक हम धर्मिक नहीं होंगे इनी मौका पानल करके हमारा प्रचार असफ़ल होगा अवित्रता के आदार पर प्रचार होता है इन स्कूलों में विश्व द्यालों में क्योंकि लोग जो हैं शुद्र जीवन बिता रहे हैं और पाप कारें में लिप्त हैं बच्पन सही तो भमिश्य उनका उज्वल नहीं है बुरा ना माले सच्चा ही हमें बोलने पड़े कोई तो सच बोले हम समझोता ही करते रहेंगे हमेशा हमके समझोता नहीं करना है शास्त्रों के नुसार यह शास्त्र बिदि मुस्रजे वर्तते काम कारता ना सस्धिम अबापनोती ना सुखम न पराम गतिम सिध्धी नहीं मिलेगा सुख नहीं मिलेगा कुछ नहीं मिलेगा उस तो मिलेगा वो नर्ख मिलेगा लेकिन भगवत प्राथी नहीं होगी जीवन का जो लक्ष है वो नहीं प्राथ होगा पुने मुशी का भवा बार बार जन्मिर्थी जराव्यादी के चक्र में पुने फसना पड़ेगा और हमारा भविष्य जो है अंदिकार में बीतेगा इसलिए बहुत जुरूरी है इन पाट सालों में विश्विद्यालों में युवाओं के बीच में प्रचार करना अती आवश्चक है प्रलाद महारा ने बोल दिया आज से तीस करोर साल पहले पाट साल की वस्ता से भागत दर्म की जिक्षा देनी चीए तो ने वर्षों पहले बोल दिया प्रलाद महारा ने कौन देरा पाट साल की वस्ता से भागत दर्म कंप्यूटर लेके बैठे हैं फोन लेके बैठे हैं और उसमें अपनी उंगलिया चला रहे हैं बरबाद कर रहे हैं अपना जीवन, आपसीन साइट्स, प्रोगाफिज साइट्स, गंदी गंदी चीजें देख रहे हैं, दिमाग अपना चेतना अपना शुद्ध कर रहे हैं, ऐसे लोगर पढ़ भी लेंगे, तो पढ़के तो और भी जादा हाला तुमकी खराब हो जाएग यही हो रहा है, हमें बताया है, हमारे एक भक्त ने, कि उनके जान पचान के युवक हैं, बोलते हैं, डेली जो हैं फोन में लगे रहते हैं, यूट्यूब में, इंटरनेट में, इंस्टाग्राम में, फेस्बुक में, पास से छे गंटे बरबाद कर रहे हैं अपना रोज, और रो नियम तोड़ रहे हैं, थोक में, तो सोचके देखी क्या हलत हैं इस इंसार की, कोई प्रसिक्शन नहीं है, पिल्कुल जानवर, टोटली है, जो है हंटर्ड परसंट पशू बनाने के तैयारी की जा रही है, क्या नया साल बनाओगे आप, कहने को कह दिया है, हैपी नियु यर, कौन से नहीं चीज कर रहे हैं, सब भाई कर रहे हैं पुराना का पुराना, वही जनम मिर्तीयों, जरावयादी, गाना सोना, बचाव करना, संतान उत्मन करना, वही क्या है, अवैद रूप में, वर्नाशंकर हो गया है, वर्नाशंस धर्म का कोई नामो निशान नहीं है पूरे समाद में यह बहुत ज़रूरी है इस बात को समझना नया साल नया साल करने से कुछ नहीं होगा वाट डी मिन भाइपी न्यू यर हैपी क्या है सब अध्य है दुखाले मशाश्वतम आप भ्रमा भुना लोका पुनर अवर्तिरो अर्जुना मा मुपईते ते कौनते आप पुनर जर्मना विद्यते केवल भवान कृष्च के चड़नों में जाओगे तब पुनर जर्म नहीं होगा तब दुबारा इस क्या इस संसार में दुबारा नही लोगे तो फाइदा क्या बताइए तिहार जेल में एक दूसरे को अगर बढ़ाई भी दे दोंगे हैपी न्यूएर वाटी में हैपी न्यूएर आप जेल के अंदर बंद हो हैपी न्यूएर तो तब होगा जब आप कृष्व भावना भावित होंगे और ठाकुर जी के पा पूरा बर्बाद कर दिया हमारे देश को क्या बोला हर्दास थाकुर ने नामा चारे हर्दास थाकुर ने बोला कि खंड खंड कर दो मेरा शरीर लेकिन मैं नाम नहीं छोड़ूँगा लेना ये स्पिरिट ओनाशी ये है न्यूएर रिजूलूशन दो हजार तेईस